नेक्स्ट क्वेश्चन 2016 का सवाल है। Question says three sound waves of equal amplitude have frequency n minus one comma n comma n plus one. They है, they superimpose to give beats. सवाल है number of beats produce per second will be. Now again बहुत कॉन्सेप्चुअल और अच्छा सवाल है, कोई लंबी चौड़ी कैलकुलेशन नहीं है इसमें, पर कुछ ही लोगों के सवाल समझ में आता है, पर मुश्किल नहीं है, समझने की कोशिश कीजिएगा। आ, सवाल कुछ इस प्रकार है कि हमारे पास तीन सोर्स हैं, एक की फ्रीक्वेंसी है एन माइनस वन, एक की फ्रीक्वेंसी है एन और तीसरे की फ्रीक्वेंसी एन प्लस वन। अब इन तीनों को एक साथ हम साउंड कर रहे हैं। सवाल ये है कि अगर इन तीनों को एक साथ साउंड करेंगे तो बीट्स फ्रीक्वेंसी क्या होगी। नाउ किसी भी दो को अगर साउंड करेंगे, मान लीजिए इन दोनों को अगर हमने एक साथ साउंड किया तो इन दोनों के बीच में डिफरेंस है एक का, इन दोनों को हमने एक साथ साउंड किया डिफरेंस है एक का, राइट। तो अगर इन दोनों सोर्स से बात करेंगे तो बीट फ्रीक्वेंसी वन होएगी, इन दोनों के बीच में बीट फ्रीक्वेंसी वन होएगी। लेकिन अब क्योंकि तीनों को हम कर रहे हैं और अगर देखेंगे इन दोनों के बीच में बीट फ्रीक्वेंसी आपकी दो की है, अगर तीनों को एक साथ साउंड करेंगे तो आपकी बीट फ्रीक्वेंसी आएगी दो की, राइट। तो दो, ऑप्शन नंबर डी, दो beats would be the right answer. इसको समझाने के लिए एक और चीज़ देखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम फ्रीक्वेंसी को इनको ऐसे लिखें, एक है 500 हर्ट्ज़ का, दूसरा है 501 का और तीसरा है 502 का। नाउ हाँ, इन दोनों के बीच में एक का डिफरेंस है, इन दोनों के बीच में एक का, इनके बीच में दो का। तो इनके बीच में अगर हम तीनों को एक साथ साउंड करेंगे तो तीनों का कॉमन डिफरेंस जो है वो आपका दो है, इसलिए यहाँ पे आपकी बीट फ्रीक्वेंसी दो हो जाएगी। That means option number D would be the correct choice.